तो आज मैं आपको ये बेहतरीन रेसिपी बना के दिखाने वाला हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, मैं दलिया छान रहा हूँ। इसको मैंने भिगा के रखा था, वजन है इसका दो सौ ग्राम। तो आज बहुत ही स्पेशल रेसिपी बना के दिखाने वाला हूँ, सच में स्पेशल है, दलिया kishmish bread. आप इसको इंग्लिश में पोरिज एंड Raisins ब्रेड बोल सकते हैं। मजा आएगा, आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छी है, आप घर में भी आसानी से बना सकते हैं। तो इसके लिए बहुत छोटी रेसिपी बना के दिखाने वाला हूँ। दलिया kishmish bread बनाने के लिए जो आपने सबसे पहला काम करना है वो ये है, दलिए को पहले आपने भिगा देना है कम से कम एक घंटा। एक घंटा भिगाने के बाद ऐसे छान लेना है जैसे कि मैंने छाना। उसके बाद आपने एक बॉल लेना है, बॉल के अंदर आपने ईस्ट डाल देना है पचास ग्राम, वजन करके लिया है पचास ग्राम। उसके बाद चीनी अस्सी ग्राम और आपने इसमें डाल देना है दूध। वजन नहीं बताऊंगा, जितना मर्जी डाल दें, क्योंकि आज की ब्रेड स्पेशल है तो ये प्योर दूध में ही बनने वाली है। ऐसे आपने डाल के इतनी देर रखना है, चीनी घुल जाए और ये ईस्ट भी घुल जाए। और एक बात बता दूं, आप मुझसे जरूर पूछेंगे कि दूध मैंने ठंडा लिया है या गर्म, तो दूध है ठंडा, तो आपने भी ठंडा लेना है। ऐसे ये रखने के बाद क्या करना है, आधा किलो आटा और आधा किलो मैदा वजन करके रख लेना है। इन दोनों को वजन करने के बाद आपने किशमिश लेना है सौ ग्राम और इस तरीके से काट लेना है जैसे कि मैंने काटी, एक का चार एक का तीन, और सौ ग्राम Butter निकाल के रख लेना है, पचास ग्राम ऑयल, आठ ग्राम Bread Improver, आठ ग्राम Gluten. और आज की रेसिपी स्पेशल क्यों है, इसमें आपने नमक डालना है पच्चीस ग्राम। मैं आज आटा मशीन में गूंदने वाला हूं, एक किलो है, आप हाथ से भी गूंद सकते हैं, कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन मशीन है तो मशीन में गूंदें, आटा अच्छा गूंदेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपने सारी चीजें ऐसे मशीन में डाल देनी है, एक साथ नहीं, क्या बाद में डालेंगे वो दिखाऊंगा। आटा मैदा डाला, उसके बाद Gluten, Bread Improver, नमक, दूध, जैसे मैं आपको बता चुका हूं दूध में ही गूंदेगा। कितना लिया मैंने आपको बताऊंगा आटा गूंदने के बाद। सबसे लास्ट में आपने डालना है ईस्ट और चीनी, जो हमने भिगा के रखी थी बोल सकते हैं। अब मशीन को आपने ऊपर करना है।
और स्लो में चालू करना है। शुरू में स्लो में चालू करें, नहीं तो क्या होगा, ये एकदम उड़ जाएगा। ये देखिए ऐसे आराम से घूमने दें बस। दूध आपने थोड़ा थोड़ा करके डालना है, इस चीज का ध्यान रखना है। देखना है ना मेरा आटा कैसे हो गया, उसके बाद मैं दूध डालना हूँ। तो आपने भी ऐसे करना है, एक साथ ऐसे ना कुरो दें, नहीं तो मजा नहीं आएगा, आपका आटा बेकार हो जाएगा। जब आपका आटा ऐसे टूटने लगेगा तब आपने इसमें डालना है सौ ग्राम Butter जो हमने वजन करके रखा था, और दूध मैंने इसमें डाला है पाँच सौ पचास एम एल। इससे ज्यादा आपने नहीं डालना है, इतने में ही आपका आटा बढ़िया गुन जाएगा, क्योंकि इसमें सौ ग्राम Butter भी है। इस चीज का ध्यान रखना आपने। जब Butter आटे में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा उसके बाद आपने डाल देना है किशमिश जो हमने काट के रखे थे, और दलिया जो भिगा के रखा था। बस अब अच्छे से मिक्स होने दें। उसके बाद क्या करेंगे, मिक्स होने के बाद बताता हूँ। दलिया डालने के बाद जब आपका डो ऐसा हो जाएगा तब आपने इसमें डाल देना ऑयल जो हमने वजन करके रखा था। ये देखिए अब एकदम मस्त हो जाएगा डो, मजेदार, जैसा आपको चाहिए। जैसे कि आप देख रहे हैं अब डो बहुत ही अच्छे से गूंद चुका है। कैसे आपको पता चलेगा, जब आप ऐसे टच करेंगे तो आपके हाथ में चिपकना नहीं चाहिए, इसका मतलब रेडी है। ऐसे निकालने के बाद आपने क्या करना है, टेबल पे मैदा डस्टिंग करना है इस तरीके से। उसके बाद डो निकालें। ये देखिए क्या मस्त डो हो गया। अब आपने इसको दो चार पांच मिनट ही रखना है, ज्यादा रखने की जरूरत नहीं है। तब तक आपने क्या करना है, मोल्ड में लगा लेना है ऑयल। आज मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि हमारे मोल्ड की साइज क्या है। आपके बहुत ज्यादा कमेंट होते हैं, मैं जवाब नहीं दे पाता हूं। ये देखिए डिप चार इंच, चौड़ाई चार इंच, लंबाई ग्यारह। तो मुझे उम्मीद है कि अब आपको पता चल गया होगा हमारे ब्रेड मोल्ड की साइज क्या है, चार चार ग्यारह। तो अब आपने इसमें चारों तरफ इस तरीके से देखिए ऐसे ऑयल लगा लेना है। जरूरी है जब भी आप ब्रेड बनाते हैं तब ऑयल लगा लें, ऐसे जैसे कि मैं लगा रहा हूं चारों तरफ। मोल्ड में ऑयल लगाने के बाद आपने क्या करना है, ऐसे इसको काटना है और वजन कर लेना है। देखें ना, पहले तीन जगह काट लेता हूं, फिर देखता हूं कितना कम कितना ज्यादा है। ऐसे एक मोल्ड में हम कितना डालते हैं ये देखिए, सात सौ पचास ग्राम डालते हैं। तो आज मैं थोड़ा सा ज़्यादा डालूंगा, पैंसठ ग्राम। क्यों? क्योंकि ये daliyabread है, ये वाइट ब्रेड के जितनी उठेगी नहीं, इसके लिए तो आपने सात सौ पचास ग्राम डालना है वाइट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड, लेकिन daliyabread बनाते हैं तो आप पंद्रह ग्राम वजन बढ़ा दें। इस चीज का आपने रखना है ध्यान। अब इसको आपने पेंचना कैसे है, बहुत ज्यादा मैदा नहीं लगाना है, सूखा। ये देखिए, ये मेरी स्टाइल है, आपको इसके अलावा दूसरी कोई स्टाइल आती है वैसे पेंच सकते हैं, मेरी तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए, ये सबसे आसान है। तैयार, ये गई मोल्ड के अंदर। अब इसी तरीके से ब्रेड पिचेगी जैसे कि मैंने आपको बता दी। टाइट रखना है एकदम ऐसे टाइट। ये देखिए, ब्रेड पेचने के बाद आपने क्या करना है, तेल में ऐसे हाथ डुबाना है, सिर्फ उंगली उंगली, और इस तरीके से ब्रेड के ऊपर मार देना है। देखिए, उसके बाद ढक्कन लगाया और रख दिया। कितनी देर रखा मैंने, जब ब्रेड फूल जाएगी तब आपको बता दूंगा। अब हमारी ब्रेड बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है। टाइम कितना लिया इसने, पैंतालीस से पचास मिनट लेगी। मतलब कभी क्या होता है टेम्परेचर ज्यादा भी होता है कम भी होता है, तो आपने भी इतनी ही देर रखनी है, इससे ज्यादा ना रखें। आपको दिखाता हूं कितनी अच्छी उठी है। ये देखिए, ऐसी आपकी ब्रेड उठना चाहिए। जब ये ओवन में जाएगी तो मोल्ड से टच हो जाएगी, एकदम परफेक्ट निकलेगी। तो इस चीज का ध्यान रखना है, इससे ज्यादा ना उठाएं। इस तरीके से आपने ओवन में डाल देना है। और टेम्परेचर कितना रखना है वो दिखाता हूं आपको। ऊपर दो सौ और नीचे दो सौ तीस, इतना ही टेम्परेचर रखना है। टाइम छब्बीस मिनट लगाया मैंने। आप ये ना देखें कि ये दो सौ चालीस है, ये दो सौ सत्रह है, बस आपने दो सौ डिग्री पे सेट कर देना है। ये अभी कम हो जाएगा अपने आप।
पच्चीस मिनट के बाद आपने करना क्या है, ऐसे घुमाना है ब्रेड को और दोबारा से ओवन में डाल देना है। चेक करने की जरूरत नहीं है, बस घुमा के डाल देना है। फिर आपने लगाना है पांच मिनट टाइम और टाइमर चालू कर देना है। अब एक मिनट रह गया है, शायद घंटी बजने वाली है, तो मैं ग्लव्स पहन के तैयार हूं। आपने भी पहले से तैयार हो जाना है, देर नहीं लगानी है। घंटी बजते ही यहां से बंद करना है आपने और ब्रेड निकाल लेनी है। अब ब्रेड का कलर देखेंगे टेबल पे ले जाके। सच बता रहा हूं, देखा नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि मस्त ब्रेड होगी। वाह वाह भाई वाह, देख रहे हैं ना आप, लाजवाब। और इसका कलर, उफ, ये देखिए, वन टू थ्री, देखा ना आपने, क्या बेहतरीन कलर आया है, परफेक्ट टाइम में। मजा आ गया ब्रेड देख के। ये देखिए, नाइस कलर, बेहतरीन ब्रेड हुआ है, देख रहे हैं ना। अब आप बोलेंगे कि आपने काट के नहीं दिखाई, तो गर्म है, कम से कम तीन घंटे के बाद ब्रेड अच्छे से कटती है, तो आप इंतजार करें, मैं जरूर काट के दिखाऊंगा आपको। अब आपने क्या करना है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, ये रेसिपी पसंद आई है, दिल को टच किए, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। हमारा वीडियो देखने के लिए thank you so much.